जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम जानेंगे जैसे कि कुल देवी की बात करते हैं। कई लोग कहते हैं कि हमारी कुल देवी नाराज़ हो गई है, क्या कारण होते हैं जिनसे जो है हमारी कुल देवी नाराज़ होती है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में ही मिलेगी, तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल पर पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी माता जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में हमेशा अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जो कुल की श्रेष्ठ देवी है उसके रूठ जाने के क्या कारण हो सकते हैं? अगर कुल देवी नाराज हो जाती है तो घर में किस प्रकार की आपदाएं आती हैं? घर में कुल देवी के नाराज होने के क्या-क्या कारण हैं? आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर कुल देवी किन-किन बातों से नाराज होती है। सबसे पहली बात तो ये होती है कि हमारा जो परिवार है एक तपस्या युक्त होता है, जीवन में एक संघर्ष चलता है, हर जीवन हर स्टेप पे हर आदमी के साथ संघर्ष होता है। कई व्यक्ति लगातार अपनी मेहनत से, अपनी पूजा से, याचना से अपने घर की शक्तियों को प्रसन्न रखते हैं। नित्य नेम त्योहार जो भी आते हैं, जो भी कार्रवाई घर के अंदर होती है और वो कार्रवाई पे हर कार्य पे उस देवी देवताओं की पूजा याचनाएं घर में चलती रहती हैं। लेकिन जो आने वाली जनरेशन और पीढ़ी आ रही है वो इन बातों से भली भांति परिचित नहीं है। सबसे बड़ी कमी रह जाती है कि हम उनको उस बातों से परिचित नहीं करवाते, उनके साथ वार्तालाप नहीं करवाते, जो शक्तियां उन्हें इतना व्यस्त कर देते हैं कि वो कुल देवी देवताओं के प्रति सोचना उनके मन में रहता ही नहीं कि कौन होते कुल देवी देवता, क्योंकि घर के प्रमुख देवता जो पीढ़ियों से आपके घर की रक्षा कर रहे हैं, जो पीढ़ियों से आपके घर के ऊपर कृपा बनाए बैठे हैं, और किसी भी घर के ऐसे सदस्यों ने जिन्होंने उन्हें पूजा याचना कर कर प्रसन्न किया है और उन्हें उनकी प्रशंसा से उन्होंने अब आज तक इस मुकाम तक इस घर को पहुंचाने का उनका योगदान रहा है। तो आप सडनली ऐसा क्या होता है कि घर के अंदर उनकी नाराजगी उत्पन्न हो जाती है। कोई भी देवी, कोई भी देवता नाराज नहीं होते, क्योंकि जिस कुल के क्योंकि जिस कुल के प्रति वो तपस्या चलती है, याचना चलती है, उस कुल में अगर उसका नाम ही ना लिया जाए, सिर्फ आपको एहसास करवाया जाता है, आपको रूबरू करवाया जाता है उन शक्तियों से, उनको आप नाराजगी समझ लेते हो। सबसे बड़ी बात, अगर हम खुद ही ना बदलें, हम खुद ही ना बदलें तो देवी देवताओं का स्वभाव हमारे प्रति तनिक कभी भी नहीं बदलता। क्यों? हम खुद बदल जाते हैं समय के साथ, समय परिवर्तनशील है। जैसे आज हमारे पास कई बार क्वेश्चन इस प्रकार के भी आते हैं कि गुरुजी कुल देवी देवता हमें तो पता ही नहीं हमारे कुल में कुल देवी देवता है कौन। तो ये क्या है? अगर आपको स्वयं खुद का नहीं पता तो आप अपनी पीढ़ी को क्या बतलाओगे, क्या बताओगे कि आपके परिवार के अंदर किस देवी देवताओं की पूजा हो रही है? इसमें कमी किसकी रह गई? सिर्फ आपकी कमी नहीं है अकेली, आपके खुद के ज्ञान की कमी भी है जिसने आपको ज्ञान नहीं दिया, कुल देवी देवताओं के प्रचार के बारे में नहीं बताया, उससे वंचित रखा, यह सबसे बड़ी कमी है। हर चीज धन नहीं होती है, हर चीज घर घर बनाना, मकान बना दिया, बच्चों में अच्छी परवरिश डाल दी, संस्कार सबसे बड़ी चीज है। सोलह संस्कारों के बारे में बताया गया है, अगर बच्चे में वो संस्कार उत्पन्न ना हो तो कृपा कहाँ से हो। तो इसी प्रकार से अगर कुल देवी देवता इन कारणों से नाराज होती है, जब जिस व्यक्ति ने घर के अंदर इतनी तपस्या करी, पूजा करी, याचना करी, क्या उसका जीवन व्यर्थ हो गया? अगर आज गंगा को धरती पर भगीरथ जी लेके आए तो आज उनका नाम भगीरथी भी है। तो आप सोच के देखो, क्या उन्होंने उसकी कृपा को प्राप्त किया अपने खुद के तपोबल से, मेहनत से, अपने कुल को तारने के लिए, और संसार को, और आज संसार भी उस माध्यम से तर रहा है।
और आज संसार कर रहा है।
तो इसी प्रकार से आपकी करी हुई पूजा याचनाएं, जो घर में अगर आपके कोई त्योहार आते हैं, पूजा आती है, पाठ आती है, कुल देवी देवता खाने के भूखे नहीं होते, कोई भी देवता खाने का भूखा नहीं है। आदर और मान और सम्मान के हकदार हर कोई है, चाहे वो देवी देवता हो चाहे इंसान हो, हर किसी को आदर और सत्कार चाहिए। तो आज उनको जब आदर और सत्कार नहीं मिलता, उस आदर और सत्कार से वो वंचित हो जाते हैं, उन्हें वो प्राप्त नहीं होता। आपके घर में मान लो विवाह हो रहा है, विवाह का उत्सव चल रहा है, या कोई नई फैक्ट्रियों की तैयारी चल रही है, या कोई बिजनेस की तैयारी चल रही है, और उस दौरान अगर आपके उस देवी देवताओं का आह्वान ही ना किया जाए। अब दक्ष प्रजापति की जो शीश को उतारा था वो क्या था? जब विवाह हो रहा था तो जगत के पालनहार जो विष्णु वहां पर प्रस्तुत थे और वहां पर ब्रह्मदेव भी थे, और लेकिन शंकर भगवान को वहां पर यज्ञ में सम्मिलित नहीं होने दिया। तो इसमें ये तिरस्कार करके उसके यज्ञ का विध्वंस हो गया। उसी प्रकार आपके परिवार के अंदर अगर कोई आपके देवी देवता है, कोई नाग देवता है, या कोई भैरव देवता है, या कोई ऐसी देवी है जिसके परिवार आपके पीढ़ियों में चलते आ रहे हैं, तो अगर आप उनका आह्वान नहीं करते, उनको नहीं पूजते, उनको नहीं मानते, तो उनका रुष्ट होना आपके प्रति स्वाभाविक ही है। क्योंकि आप जो विवाह करने जा रहे हो, जो विवाह पद्धति करने जा रहे हो, उसमें उस देवी देवता का नाम ही ना लेना, उसका आह्वान ही ना करना, उनकी नाराजगी हकदार है।
मान लो आपके परिवार के अंदर इतने समय से कोई तपस्या कर कर उस देवी को किसी ने प्रसन्न किया हो और प्रसन्न करने के बाद आज उस तपस्या का फल आपने एक क्षण में खत्म कर दिया, आप उस शक्तियों का आह्वान ही नहीं कर पा रहे। कई बार और बहुत से लोगों को इस बात का पता ही नहीं होता कि हमारी कुल देवी है कौन। ये यही कारण सबसे बड़ा है जो आप हमारे ऊपर जो दिक्कतें समस्याएं उत्पन्न रहती हैं। कुल देवी जिसके आपके कुल की श्रेष्ठ देवी, आपके कुल में जिसकी कृपा चल रही हो, आपके परिवार में जिसकी कृपा चल रही हो, उस देवी की कृपा को आप कैसे बंद कर सकते हो? जब वो कृपाएं बंद हो जाएंगी तो आपके समस्त द्वार जो है अपने आप ही बंद हो जाएंगे। आप कोई भी नया शुभ कार्य करते हो, कोई भी नया कार्य करते हो, तो सबसे पहले कुल देवी देवताओं का आह्वान आपको जो अवश्य करना चाहिए। उनकी कोई भेंट है, प्रिय चीज है, तो वो जरूर उनको अर्पण करनी चाहिए, उनका नाम लेना चाहिए। इसी प्रकार से अगर जो उनका नाम ही नहीं लोगे आप, उनका आह्वान ही नहीं करोगे, तो उनका नाराज होना स्वाभाविक ही है आपके साथ। तो इसी प्रकार आपको अपनी कुल देवी देवता को कभी भी ना बोलिए, तो बोलिए, और कभी रुष्ट नहीं करना चाहिए।
और रुष्ट नहीं करना चाहिए।
उनके जो मान लो अगर कोई अष्टमी है, कोई सप्तमी है, कोई नवमी है या कोई पूर्णिमा है, तो अगर इनका जो भी दिन है उस दिन पर उनके लिए विशेष कार्य जो उनके साथ उन जो कड़ाई लगती है, किसी की किसी के भेंट लगती है, तो वो उनको जरूर प्राप्त करवानी चाहिए।
सप्ताह
इससे आपकी कुल देवी सदा सदा के लिए आपके ऊपर प्रसन्न रहेगी। हमने कुल देवी को कैसे प्रसन्न करना है इस पे भी हमने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, आप हमारे चैनल पर जाइए और देखिए, आपको समस्त पता लग जाएगा कि कुल देवी को किस प्रकार से आपने प्रसन्न करना है।
मनाया जाता।
तो बोलिए जय सीताराम।